बिहार के दर्भंगा जिले के लिए एक और बड़ी खबर है इस पाइस जेट की घोशना के बाद अब बिहार के दर्भंगा एरपोर्ट से इंडिगो भी उडान भरने के अपनी कवायत तेज कर रहा है दर्भंगा एरपोर्ट से पाँच रूटों पर हवाई सेवा शुरू करने की तयारी में इंडिगो जुटा हुआ है जद्यू के रास्टिय महासेचिव संजय ज्हा की कमपनी के द्वारा दिल्ली में इस संबन्ने बात की गई है आपको बता दे कि मीडिया से जो जानकारी निकल करके सामने आरे उसके मुताबिक इंडिगो दर्भंगा पटना दिल्ली दर्भंगा पटना मुंबई दर्भंगा हैदराबाद दर्भंगा चिन्नई और दर्भंगा पुने रूट पर उडान शुरू करेगा इसके लिए बहुत जल्द ही एक टीम सर्वे के लिए दर्भंगा जाएगी जो एरपोर्ट पर सुविधाओं के स्थिती और अन्य विवस्था का जैजा लेगी इस पाइस जेट कमपनी यहां से नेपाल के लिए भी हवाई सेवा की संभावना देख रही है हवाई सेवा कब शुरू करेगी इसकी घोशना सर्वे के बाद किया जाएगा आपको बता दे किस पाइस जेट कमपनी दर्भंगा एरपोर्ट से दिल्ली, मुंबई और बैंगलोरू के लिए एक अगस्य विमानों का परिचालन शुरू करने की घोशना कर चुकी है इसके लिए एक मई से टिकटों की बुकिंग भी शुरू हो जाएगी कमपनी के एजी एम रेवेन्यू इस सम्बंध में घोशना कर चुके हैं कमपनी इस तीन महानगरों के लिए सीधी उडान सेवा बहाल करने के बाद देश के अन्य भागों को भी इससे जोड़ेगी दरभंगा एरपोर्ट करनवे पटना से काफी बड़ा है आपको बता दें कि दरभंगा वास्यू के लिए बड़ी ख़बर है अब इस पाइस जेट के बाद इंडिगो की फ्लाइट भी दरभंगा एरपोर्ट से उडान भरेगी इसके साथी साथ इस पाइस जेट ने पहले ही घोशना कर दी है और अब मीडिया के जो ख़बर निकल करें सामने आ रही है उसके मुताबिक इंडिगो दरभंगा पटना दिल्ली दरभंगा पटना मुंबई दरभंगा हैदराबाद दरभंगा चिन्न्नई और दरभंगा प पोस्ट की रिपोर्ट